अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उस्मान अली ख़ान है और आप देख रहे हैं Youth Migration Australia. तो आज मैं आप लोगों से बात करूंगा कि एनएसडब्ल्यू ने अपना लेटेस्ट राउंड किया है, तो कौन से प्रोफाइल हैं जो एनएसडब्ल्यू ने उठाए हैं और क्या पॉइंट्स गए हैं, कंपटीशन कैसा रहा है, तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों से पहले बताना चाह रहा हूँ कि जो एनएसडब्ल्यू का ये जो राउंड हुआ है, इसमें एक चीज़ बहुत कॉमन आई है कि जो कॉम्पिटिशन है वो थोड़ा सा हाई गया है। स्पेशली जो पॉइंट्स थे वो 80 प्लस जिन जिन लोगों के थे 190 के लिए, जिनके अपने इटसेल्फ 80 पॉइंट्स थे, उन लोगों को इनविटेशंस आए हैं। कुछ ऐसे थे ऑक्यूपेशन जिनको हंड्रेड के ऊपर भी आपको इनविटेशंस आए हैं। लेकिन इसमें मैं जो प्रोफाइल आपके साथ डिस्कस करूंगा, इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि जो पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा उस पॉइंट्स पे ही आए हैं, उससे कम पे भी आए हो सकते हैं, उससे ज़्यादा पे भी आए हो सकते हैं, क्योंकि जो एनएसडब्ल्यू है ये अपनी कोई लिस्ट रिवील नहीं करता, तो जो कलेक्टिव डाटा होता है डिफरेंट सोर्स है, तो वो मैं आप लोगों के साथ डिफरेंट प्रोफाइल्स शेयर करूँगा जिनको ये इन्विटेशन आया है या जो जो मेरे इर्द गिर्द जानने वाले थे उनको ये इन्विटेशंस आए हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ बात करता हूँ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजर की। कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजर बहुत ज़्यादा जो देखने में आए इनविटेशन 190 के, और मतलब 75 जिनके पॉइंट्स थे, 80 जिनके पॉइंट्स थे, 85 थे, जिनके पॉइंट्स 90 थे, उन सबको इनविटेशंस आए हैं। तो अगर आप देखें कि 75 पे पे 190 आया है और 90 तक डिफरेंट प्रोफाइल नज़र आए हैं, तो it's mean कि ये प्रोफेशन जो है काफ़ी ज़्यादा एनएसडब्ल्यू ने उठाया है इसको। और एक और चीज़ ये है कि इसमें मोस्टली जो प्रोफाइल्स हैं वो ऑफशोर के हैं, और ऑफशोर में भी जिनकी एक्सपीरियंस जो है फाइव टू एट ईयर्स वाले लोग हैं, मोस्टली वो लोग सिलेक्टेड किए गए हैं, जो एक रैंडम हमें एक चीज़ देखने में मिली है एनएसडब्ल्यू के इस इनविटेशन राउंड में। तो कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजर जो है वो तकरीबन 75 से लेकर 90 तक जिनके पॉइंट्स थे इटसेल्फ, उन लोगों को इन्विटेशन आया है। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की, तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का एक प्रोफाइल ऐसा ऑफशोर कैंडिडेट का, उसको 90 पॉइंट्स के ऊपर इनविटेशन आया है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं आप लोगों से सिविल इंजीनियर की, तो सिविल इंजीनियर जो है वो 80 एंड 90 पॉइंट पे आ, आ, देखा गया लोगों को आया है। और वो लोग जिनके एक्सपीरियंस ऑलमोस्ट थ्री से एट इयर्स है, उन लोगों को एज अ ऑफशोर ये इनविटेशन आया है। बहुत कम ऑनशोर लोगों को मैंने अभी तक देखा है कि इनविटेशन आया है। डेफिनेटली बात है आए होंगे, लेकिन ऑफशोर के जो प्रोफाइल हैं उन लोगों को ज़्यादा इन्वाइट्स आए हैं इस राउंड में। अच्छा, इसके अलावा जो डेवलपर प्रोग्रामर है, जो मेरे पास प्रोफाइल है, उसको नाइन्टी पे आया है और उसका एक्सपीरियंस जो था वो एट ईयर्स था। सॉफ्टवेयर इंजीनियर है वो भी इसी तरह 95 पे आया और एक को 90 पे आया है, और जो उसका एक्सपीरियंस था फाइव टू एट ईयर्स एंड दो कैंडिडेट्स का फाइव टू एट ईयर्स में एग्जिस्ट कर रहा है। uh, इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूं आईसीटी बिजनेस एनालिस्ट की, तो बिजनेस एनालिस्ट जो है वो जो आ, मैंने प्रोफाइल सेलेक्ट की हैं, जो मुझे नजर आए हैं, वो 90 पे एक प्रोफाइल है और एक 110 पे प्रोफाइल है, और फाइव टू एट ईयर्स एक्सपीरियंस है इन लोगों का भी। अच्छा, अब जो रजिस्टर्ड नर्स का एक आ, केस मेरे सामने आया, जो रजिस्टर्ड नर्स है उसको 65 के ऊपर 190 का इनविटेशन आया। तो इससे एक चीज़ आपको आइडिया हो जाती है कि ऑस्ट्रेलिया बार बार एक चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा है और वो ये हेल्थ वर्कर्स है। अगर आप लोगों का जो ऑक्यूपेशन है वो हेल्थ वर्कर से रिलेटेड है तो आप ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि आपके सामने ये अगर मैं कंपेयर करूं दूसरे ऑक्यूपेशन एनएसडब्ल्यू के और ये रजिस्टर्ड नर्स का ऑक्यूपेशन कंपेयर करूं तो 65 और कहां पे 80 और 90 पॉइंट्स, तो रजिस्टर्ड नर्स के बहुत मिनिमम पॉइंट्स के ऊपर इनविटेशन आए हैं। तो अच्छा गाइस, ये कुछ प्रोफाइल थे मेरे पास जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। अब मैं आप लोगों से बात करता हूं कि अपना जो एनएसडब्ल्यू है वो Next round कब करेगा। देखें, Next round के बारे में एनएसडब्ल्यू ने क्लियरली अपनी वेबसाइट पे बोला है कि हम कोई डेट नहीं दे सकते, हाउएवर कि हम ट्राई करेंगे कि हर महीने में एक दफ़ा एक राउंड करें। और एनएसडब्ल्यू का हमेशा ऐसे ही होता है मोस्टली कि वो हर महीने में एक दफ़ा एक राउंड कर देते हैं, चाहे उसमें कम प्रोफाइल सेलेक्ट करें चाहे ज़्यादा प्रोफाइल सेलेक्ट करें, लेकिन एनएसडब्ल्यू ऑलमोस्ट वन मंथ में एक राउंड अपना कर देता है। तो ये जो एक क्वेश्चन है कि Next round कब होगा, तो very soon you will see the next round of 190 for the NSW। और कुछ आ, आ, लोग ऐसे हैं जिनका कंसर्न ये था कि मेरे पॉइंट्स भी उतने ही हैं लेकिन दूसरे को इनविटेशन आ गया, मुझे नहीं आया। देखिए उसमें डिफरेंट फैक्टर्स हो सकते हैं कि दूसरे को सिलेक्ट किया गया, माइट पॉसिबल है कि उसके इंग्लिश के पॉइंट्स आपसे ज़्यादा हों, माइट पॉसिबल है उसके एक्सपीरियंस के पॉइंट्स आपसे ज़्यादा हों, आप किसी और जगह पे पॉइंट्स ज़्यादा ले रहे हो लेकिन किसी जगह पे आप लैक कर रहे हो, या फॉर एग्जांपल किसी का स्पाउस है, फॉर एग्जांपल आपके आपके जीरो पॉइंट्स है या आपके स्पाउस के फाइव पॉइंट्स हैं, on the other hand other person के स्पाउस के टेन पॉइंट्स हैं, या आपके इंग्लिश के जीरो पॉइंट्स हैं लेकिन आप फॉर एग्जाम्पल आपका प्रोफाइल सेवेंटी पे है और अदर प्रोफाइल भी सेवेंटी पे है, लेकिन आपका जो है इंग्लिश के पॉइंट जीरो हो, उस बंदे के इंग्लिश के पॉइंट सेवेंटी हो, या माइट पॉसिबल आपके एक्सपीरियंस के पॉइंट जीरो हो लेकिन दूसरे पर्सन के एक्सपीरियंस में पॉइंट ज़्यादा हो। तो ये डिफरेंट क्राइटेरिया होता है जिसके ऊपर फिर स्टेट जो है अपने प्रोफाइल सेलेक्ट करता है। तो ये क्वेश्चन के उसको आया मुझे क्यों नहीं आया, देखें ये डिफरेंट फैक्टर्स, अगर आप उस बंदे का कंप्लीट प्रोफाइल स्टडी करेंगे ना तो आपको डिफरेंस नज़र आ जाएगा कहीं ना कहीं पे। ट्राई ट्राई कि अपने इन पॉइंट्स जो हैं उनको बढ़ाएं ताकि एनएसडब्ल्यू आपको कंसिडर करें। इस राउंड से एक चीज़ अभी तक पता चली है कि जो जो राउंड है हाई कॉम्पिटिटिव गया है, जिनके प्रोफाइल्स बहुत अच्छे थे उन लोगों को इनविटेशन आया। तो अगर आप इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं तो ट्राई करें अपने प्रोफाइल को फर्दर बेटर करें ताकि आने वाले दिनों में जब 190 के फर्दर राउंड्स हो तो आप उसमें कम्पीट कर सकें और इन्विटेशन सिक्योर कर सकें। अगर आपको ये मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है, do subscribe my channel, share my video with your friends so the people can get the right information from the right platform. Stay tune with me. Thank you. Allah Hafiz.